हेलो दोस्तों, मेरा नाम Aslam Ahmed है और मैं आपका स्वागत करता हूं इस व्यापक CorelDRAW बिगिनर्स कोर्स में। इस कोर्स में हम CorelDRAW के हर महत्वपूर्ण फीचर और टूल को विस्तार से एक्सप्लोर करेंगे ताकि आप CorelDRAW ठीक से समझ सकें। इस प्रारंभिक वीडियो में हम CorelDRAW का ओवरव्यू देखेंगे और इसके इंटरफेस को समझेंगे। पहले मैं आपको CorelDRAW सॉफ्टवेयर के बारे में थोड़ी जानकारी दूंगा। CorelDRAW एक वेक्टर आधारित डिजाइन सॉफ्टवेयर है जो मुख्य रूप से लोगोज, इलस्ट्रेशंस, लेआउट और प्रिंट डिजाइन के लिए उपयोग होता है। इसका उपयोग डिजाइनर और आर्टिस्ट करते हैं जिससे वे जटिल और उच्च गुणवत्ता वाले ग्राफिक्स बना सकते हैं। चलिए अब सॉफ्टवेयर को लॉन्च करते हैं। जब आप CorelDRAW खोलते हैं, सबसे पहले आपको वेलकम स्क्रीन दिखाई देगा। यहां से आप नया डॉक्यूमेंट बना सकते हैं, हाल के प्रोजेक्ट्स को एक्सेस कर सकते हैं और विभिन्न टेम्पलेट्स एक्सप्लोर कर सकते हैं। अब हम सॉफ्टवेयर के इंटरफेस को विस्तार में देखेंगे। ऊपर सबसे पहले आपको मेन्यू बार मिलेगा, जिसमें आपको सारे मुख्य कमांड्स और ऑप्शंस मिलेंगे। इसके नीचे स्टैंडर्ड टूल बार होता है, जिसमें सामान्यतया इस्तेमाल किए जाने वाले टूल्स और शॉर्टकट्स होते हैं। आप यहां से जल्दी से नया डॉक्यूमेंट बना सकते हैं, खोल सकते हैं, सहेज सकते हैं और अनडू, सब रीडू कर सकते हैं। स्क्रीन के बाईं ओर टूल बॉक्स होता है, जिसमें विभिन्न टूल्स व्यवस्थित होते हैं। ये टूल बॉक्स आपके डिजाइन कार्य के लिए मुख्य टूल्स प्रदान करता है, जैसे selection tools, shape tools, text tools और कलर टूल्स। आप देखेंगे कि टूल बॉक्स में कुछ टूल्स के नीचे एक छोटा सा तीर का निशान होता है। यह संकेत करता है कि उन टूल्स के नीचे और भी सब टूल्स उपलब्ध हैं। आपको केवल उस टूल पर क्लिक और होल्ड करना है और सब टूल्स की सूची दिखाई दे जाएगी। स्क्रीन के दाईं ओर डॉक्स होते हैं, जहां आप लेयर्स, रंग, प्रॉपर्टीज और विभिन्न सेटिंग्स को एक्सेस कर सकते हैं। यहां पर ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज और कलर पैलेट डॉकर्स को काफी उपयोग किया जाता है। ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज से आप अपने चयनित ऑब्जेक्ट की डिटेल्स को कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसे साइज, पोजीशन और फिल कलर। और कलर पैलेट से आप जल्दी से अपने ऑब्जेक्ट्स में रंग भर सकते हैं। नीचे स्टेटस बार होता है, जहां आपको चयनित ऑब्जेक्ट की बुनियादी जानकारी दिखाई देती है, जैसे इसका कलर, आउटलाइन, थिकनेस और स्थिति। स्टेटस बार से आपको यह पता चलता है कि आपका ऑब्जेक्ट कैनवस पर ठीक से कहां रखा गया है। आज के वीडियो में हमने CorelDRAW का इंटरफेस एक्सप्लोर किया। अगले वीडियो में हम अपना पहला डॉक्यूमेंट बनाएंगे और बुनियादी सेटअप करना सीखेंगे।